Hey guys, this is Friti आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं 17 अगस्त के Current Affair इसमें जो भी important questions होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में cover करेंगे वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चाहूंगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है हेलारो, हेलारो ये गुजराती फिल्म है जिसे मिला है Best Feature Film का Award बात करेंगे हम लोग आज के पहले question की उत्तरी द्रू के उपर से उडान भरने वाली Air India की पहली airline कौन सी बनी है तो उत्तरी द्रू से उडान भरा है, यहाँ पर किसने यहाँ पर भरा है Air India ने उडान भरा है कौन सी है Air India और 15 अगस्त को Air India की दिल्ली से सैन फ्रांसिसको जाने वाली flight उत्तरी द्रू से होकर जाएगी याद रखेगा काफी important question है अगरा question है हमारा हाल ही में कहा के मुरुगन मंदिर के पंच तीर्थम को GI tag दिया गया अच्छे GI tag काफी important है और exams में आने वाले हैं तो पिछले इस साल पिछले 6-7 महिने में जितने भी important GI tag दिये गये हैं उन सभी को summarize करके आपको एक special video पढ़ा दिया जाएगा तो फिलाल हम लोग बात कर रहे हैं पंच तीर्थम की पंच तीर्थम कहा का है तो ये तमिल नाडू का उतपाद है ठीक है कहा का है तमिल नाडू का उतपाद है पंच तीर्थम और यहाँ एक प्रकार का प्रशाद है जिसे हम लोग जानते हैं अभिशेक प्रशादम के नाम से इसमें कुल पांच प्राकतिक प्रदार्थों से मिलकर इसे बनाया जाता है जिसमें कौन-कौन से हैं केला, कुड, घी, सहद, इलाइची यह पांच चीज़े हैं जिन्हें मिला करके पंच तिर्थम या फिर अभिशेक प्रशादम को बनाया जाएगा ठीक है, अब हम लोग बात करने हैं तमिल नाडू की तो तमिल नाडू की कैपिटल है चिन्नेई और अगर हम लोग CM की बात करें, यहां के CM है, T.K. पलानश्वामी ठीक है, गवर्नर कौन है, बर्मारी लाल पुरोहित है यहां के गवर्नर, याद रखेगा नेकस है हमारा, हाल ही में किसने ओपरेशन नंबर प्लेट सुरू किया है काफी important question है, operation नंबर प्लेट सुरू किया गया है, आरपीफ के द्वारा आरपीफ का full form क्या होता है, यहां पे है railway सुरच्छा बल इसके तहट किया जाएगा कि railway परिसर में जो parking होते हैं, वहां काफी समय से जो बाहन खड़े होते हैं उनका identification और verification किया जाएगा, अब बात आई है आरपीफ की, तो यहां पे हम लोग देख लेते हैं कि आरपीफ के असापना कब हुई थी, आरपीफ के असापना हुई है 1872 में, इसका मुख्याले है नई दिल्ली में और डिरेक्टर जनरल है अरुन कुमार नेक से हमारा Commonwealth Games 2022 में किस खेल को सामिल करने का नेड़ा लिया गया है, Commonwealth क्या होता है, जो भी देश, एक समय में ब्रेटेन के उपने वेस रहे हूँ, उन्ही का समू क्या कहलाता है, Commonwealth Games और इसमें महिला क्रिकेट को सामिल किया जाएगा, 2022 वाले Commonwealth Games में महिला क्रिकेट को सामिल किया जाएगा, या मैच हर चार साल पे होता है, और इसके पहले या हुआ था 2018 में, ठीक, 2018 वाला कहां पे हुआ था, Gold Coast Australia में, और 2022 का कहां पे होगा, Birmingham England में होगा, ठीक, अगर हम बात करें महिला क्रिकेट की तो या मैच T20 प्रकार का होगा, जिसमें देश की विश्व की कुल 8 टी में भाग लेंगी, नेक्स है हमारा, किस राज जी ने World Education Summit 2019 में पुरसकार जीता, World Education Summit, इसका पुरसकार जीता है, राजस्थान ने, किसने जीता है, राजस्थान ने, higher education मे Best Innovation के लिए राजस्थान को यह आवार्ड दिया गया है, इसके अलावा मैंने कुजिन पहले आपको बताया था कि राजस्थान का नया उच्चतर सिच्छा मॉडल क्या है, RACE, और RACE का फुल फर्म क्या है, Resource Assistance for Colleges with Excellence, यह है RACE का फुल फर्म, बात आई है, राजस्थान की, तो याद रखेगा, छेतरफल की द्रिश्ची से भारत का सबसे बड़ा राजी कौन सा है, राजस्थान, राजस्थान की कैपिटल है जैपूर, और जैपूर को युनेसको दारा विश्व विरासत अस्तल में घोसित कर दिया गया है, यहां की CM है, अशोक गहलोद और गवर उसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक टू हुई थी, वहीं से इनका संबंद है, तो इनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया है, कब 15 अगस्त 2019 को, और 27 फरवरी को इन्होंने मिकर 21 से इस समय की लेटिस्ट टेकनोलोजी से बना F-16 विमान को मार गिराया था, याद रखेगा, अ अच्छा कैसे मिला है, यह पश्चिम बंगाल के हैं, जो वहां के पारमपरी व्यंजनों को फ्रेंच आकार देते हैं, ठीक है, और इसका नाम क्या है, ओडर ओफ एग्रिकल्चरर मेरिट, ठीक, याद रखेगा, नेक्स है हमारा, किस भारती एथलीट को, ट्रिपल इसमें छे सदस्यों को नामित किया जाता है, ठीक है, और बात करने, अगर हम लोग प्रिटी उप्षा की, तो इनको पायोली एक्सप्रेस कहते हैं, और यह कहां से बिलॉंग करती हैं, केरल से बिलॉंग करती हैं, नेक्स है हमारा, हाल ही में, रिबॉक कंपनी ने किसे अप अपना ब्रैंड अंबेजडर चुना है, तो रिबॉक कंपनी ने अपना ब्रैंड अंबेजडर बनाया है, वरुन धवन को, किसे बनाया है, वरुन धवन को अपना ब्रैंड अंबेजडर बनाया है, अगला है मोटर स्पोर्स विश्वकप का खिताब जीतने वाली पहली भ बंगलरू से बंगलरू में ही इश्रो का मुख्याल है दुबई में पहला दोर जीतने के बाद इन्होंने पूर्टगाल में तीसरा और श्पेन का पांचवार हंगरी में चौथा अस्थान इन्होंने हासिल किया है याद रखेगा अब हम लोग बात करेंगे प्रीवेश डे क क्वेश्चन का तो प्रीवेश डे का पहला क्वेश्चन है हमारा भारती पहलवान ने तुबलिशी ग्रैंट पिक्स में 65 किलोग्राम में च्वड़ पदक जीता तो किसने जीता है बजरंग पुनिया ने उसके बाद है है हैदराबाद ओपन बैट्मिंटन और नेक्स है हमारा भारती राष्टी विज्ञान अकादमी की पहली महिला अद्देश कौन है चंद्रिमा शाहा क्या नम है चंद्रिमा शाहा अगला कुशन है हमारा राजनीतिक रिपोर्टिंग के लिए किस भारती पत्रकार को 2019 में प्रेम भाटिया आबोर्ट से समानित क भाई को फिर हमारा भारत का पहला स्वास्त केंद्रिद क्रेडिट कार्ड किस बैंक ने लॉंच किया है तो आरबियल बैंक ने इसको लॉंच किया है स्वास्त केंद्रिद कार्ड फिर हमारा क्लाउड टेक्नोलोची के लिए रिलाइंस जियो ने किस कंपनी के साथ साथ लेसेंस लाइफ टॉट मीं अनौविंगली किसकी आत्मकता है अनुपमखेर की फिर हमारा किस राज़े में 15 क्लमेटर लंबा राश्ट्री दोज फ़र आए गया तो छतिस गड़ में 15 क्लमेटर लंबा राश्ट्री दोज फ़र आए गया अब आप के लिए एक वैसली क्वेस ना भूले, डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल अइकन पर जरूर क्लिक करें थैंक यू फ्रेंज, थैंक यू सो मच